Hello guys, welcome to your own YouTube channel Banking Spartan. Banking Spartan के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो, जैसा कि अक्टूबर की सीरीज़ का पार्ट वन रिलीज़ कर चुका हूँ मैं, तो ये अक्टूबर की सीरीज़ का पार्ट सेकंड है। इस सीरीज़ में फाइनल पार्ट और रिलीज़ करूँगा। इसके बाद अक्टूबर के जो Monthly Current Affairs है वो फिनिश हो जाएंगे। इसके बाद मैं नवंबर मंथ के जो Current affairs है वो डिस्कस करूँगा। तो इस पार्ट में हम बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं। तो let's begin. तो हमारा पहला क्वेश्चन है, who appointed as MD and CEO of Indian Post Payment Bank. Recently Indian Post Payment Bank का सीईओ किसे बनाया गया है? तो हमारे ऑप्शन है जे वेंकटरमू, सतीश कुमार गुप्ता, समीर निगम या विजय शेखर। तो हमारा करेक्ट आंसर है जे वेंकटरमू। वेंकटरमू को रिसेंटली एमडी सीईओ बनाया किसका? इंडियन पोस्ट पेमेंट bank का। और जो सतीश कुमार गुप्ता है वो कौन है? वो पेटीएम पेमेंट bank के सीईओ और एमडी है। और जो फ़ोन पे उसके सीईओ कौन है? समीर निगम है ना। समीर निगम कौन है? फ़ोन पे के सीईओ है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which person has been re-elected as chairman association mutual fund in India. तो किस पर्सन को अभी रिसेंटली चेयरमैन बनाया गया है म्यूचुअल फंड ऑफ इंडिया का? तो नीलेश, तो हमारा करेक्ट आंसर है नीलेश शाह। तो रिसेंटली नीलेश शाह को म्यूचुअल फंड ऑफ इंडिया का वो चेयरमैन बना, association of mutual fund India का। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, और जो इसमें विनय एम टोनसे है, तो विनय एम टोनसे जो है वो SBI म्यूचुअल फंड के एमडी सीईओ है। और जो मिलिंद बर्वे हैं, मिलिंद बर्वे कौन है? वो एचडीएफसी bank के एमडी और सीईओ है। और जो इसमें निमेश शाह है, तो निमेश शाह कौन है? Nimesh Shah ICICI Prudential M mutual fund company के चेयरमैन है। कौन है? Nimesh Shah ICICI mutual fund company के चेयरमैन है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who appointed as new director at BEML Bharat Earth Mover Limited के रिसेंटली डायरेक्टर किसको बनाया गया है? ऑप्शन है हमारा अमित बनर्जी, एमपी मिश्रा, पी के सिन्हा या आरपी गोयल। तो हमारा करेक्ट आंसर है अमित बनर्जी। तो रिसेंटली अमित बनर्जी को बीईएमएल का जो है डायरेक्टर बनाया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who appointed Kyrgyzstan new prime minister. तो कौन जो किर्गिस्तान के नए प्राइम मिनिस्टर हैं? सदियर जरपोव को, सपर इस्को को, करीम मोसिमो को या अक्सर ममीन को। तो हमारा करेक्ट आंसर है सदर जरपोव। सदर सदर जरपोव को किर्गिस्तान का नया पीएम बनाया गया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, NSDL e governance appoints which person as new MD CEO. तो नया MD CEO NSDL e governance का किसे बनाया गया है? तो सुभाष केलकर को बनाया गया है, राहुल पारेख को बनाया गया है, सुरेश शेट्टी को बनाया गया है या रितेश पाई को। तो हमारा करेक्ट आंसर है सुरेश शेट्टी। तो रिसेंटली सुरेश शेट्टी को क्या बनाया गया है? सी ओ एम डी बनाया गया है किसका? N S D L e governance का। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ICICI Securities appoint which person as chief technology and digital officer. तो चीफ टेक्नोलॉजी और डिजिटल ऑफिसर आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने किसको अपॉइंट करा है? हमारा ऑप्शन है राहुल पारिक को, सुभाष खेलकर को, रितेश पाई को या सुरेश शेट्टी को। तो करेक्टर है हमारा, करेक्ट आंसर है हमारा सुभाष केलकर। सुभाष केलकर को आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ का सिटी एंड डिजिटल ऑफिसर बनाया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which person appoint as new chief information commissioner. तो रिसेंटली नए सीआईसी को किसको बनाया गया है? तो यशवंत के सिन्हा को बनाया गया, बिमल जलूका को बनाया गया, सुधीर भार्गव को या राजीव माथुर को। तो हमारा करेक्ट आंसर है यशवर्धन के सिन्हा। तो वाई के सिन्हा को रिसेंटली सीआईसी बनाया गया है, न्यू चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर बनाया गया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who appointed as chairman and MD of Cognizant India. Cognizant India का नया चेयरमैन और एमडी किसे बनाया गया है? तो तपन सिंघल को बनाया गया है, राजेश निम्बियार को बनाया गया है, शशिधर जगदीश आनंद को बनाया गया है या सी विजय कुमार को बनाया गया है, है ना। तो हमारा करेक्ट आंसर है राजेश निम्बियार। तो राजेश निम्बियार को रिसेंटली चेयरमैन बनाया गया है किसका? कॉग्निजेंट इंडिया का। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है recently Essar appoints which person as CEO. तो रिसेंटली एसआर ने किसको अपना सीईओ बनाया है? तो वो स्टीन इवियर बाय को बनाया है, आईडीबीआई bank में किसी को बनाया, पीएनबी bank में बनाया या केनरा bank. तो हमारा करेक्ट आंसर है स्टेन इव बेयार। तो स्टेन इवियर बाय को एसआर का सीईओ बनाया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है recently who appointed as India's next permanent representative to UNESCO. तो रिसेंटली किसे यूनेस्को में परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया है भारत की तरफ से? तो वो विशाल वी शर्मा को बनाया गया है, इंदिरामणि पांडे को बनाया गया है, राजकिरण राय को बनाया गया है या नीलेश शाह को बनाया गया। तो हमारा करेक्ट आंसर है विशाल वी शर्मा। तो रिसेंटली विशाल वी शर्मा को यूनेस्को में इंडिया का नेक्स्ट परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जो यूनेस्को, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? यूनेस्को का हेडक्वार्टर है पेरिस फ्रांस में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है international weight lifting federation appoint which person as interim president. तो जो इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का अंतरिम प्रेसिडेंट किसे बनाया गया है? तो माइकल ईरानी को बनाया गया है, उड़ीसा पपेंद्र को बनाया गया है, जनार्दन सिंह गहलोत को बनाया गया है या पॉल इरिक को बनाया गया। तो हमारा करेक्ट आंसर है माइकल ईरानी। तो माइकल ईरानी को recently international weight lifting federation का प्रेसिडेंट बनाया गया है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का? तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बुडापेस्ट हंगरी में। और जो कबड्डी फेडरेशन के जनार्दन सिंह गहलोत को बनाया गया है, कौन है ये? प्रेसिडेंट।
और जो बैडमिंटन फेडरेशन के जो प्रेसिडेंट है वो कौन है? वो पॉल एरिक है। तो पॉल एरिक कौन है? बैडमिंटन के प्रेसिडेंट है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which actor honoured at third Indian film festival of Boston this year life time achievement award. तो life time achievement award Boston film festival में किसको मिला है? ओम पुरी को, कादर खान को, सुनील दत्त को या देवानंद को? तो रिसेंटली ओम पुरी को Boston film international film festival में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है। किसको? ओम पुरी को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which person bags doctor Tulsidas Chugh award 2020। तो किस पर्सन को डॉक्टर तुलसीदास चौग अवार्ड मिला है? तो वो है doctor Satish Mishra, Debjyoti Chakraborty, doctor Jyoti Jyotirmoy Das या नॉन ऑफ the above. तो हमारा करेक्ट आंसर है डॉक्टर सतीश मिश्रा। तो सतीश मिश्रा को रिसेंटली डॉक्टर तुलसी, तुलसीदास चौग अवार्ड मिला है, है ना। किसको मिला? सतीश, सतीश मिश्रा को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which person becomes first Indian women to win at wild life photographer of the year award. तो रिसेंटली किसको वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर अवार्ड मिला है? कि कौन सी पहली वुमेन है जिसको वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर अवार्ड मिला है? तो वो है ऐश्वर्या श्रीधर, हरीश कोचेट, अनवी दोषी या शिवांगी सिंह। तो हमारा करेक्ट आंसर है ऐश्वर्या श्रीधर। रिसेंटली ऐश्वर्या श्रीधर को wild life photographer of the year का अवार्ड मिला है। और जो, अ, हरीश कोटेचा है, हरीश कोटेचा को recently Sandra Neice life time achievement award मिला है। कौन सा अवार्ड मिला है? Sandra Neice life time achievement award. और जो फर्स्ट वुमेन फाइटर पायलट है जिसने रफाल उड़ाया वो कौन है? लेफ्टिनेंट शिवांगी सिंह। लेफ्टिनेंट शिवानी सिंह ने क्या करा अभी रिसेंटली फर्स्ट वुमेन बनी है जिसने रफाल उड़ाया है ना। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who won Nobel Nobel peace prize 2020 award. तो नोबेल पीस प्राइज 2020 का अवार्ड किसको मिला है? एफ ए ओ को मिला है, यूनेस्को को मिला है, यूएन को मिला है या डब्ल्यू एच ओ को? तो हमारा करेक्ट आंसर है एफ ए ओ। तो एफ ए ओ को रिसेंटली नोबेल पीस प्राइज़ का अवार्ड मिला है। और एफ ए ओ का जो हेडक्वार्टर वो कहाँ पर है? रोम इटली में। रोम इटली में क्या है? एफ ए ओ का हेडक्वार्टर है रिसेंटली। और यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ है? यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में। और डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर जेनेवा में। जेनेवा कहाँ? स्विट्जरलैंड में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who won Nobel prize in literature. Literature में अभी रिसेंटली नोबेल प्राइज़ किसको मिला है? तो वो लोइस ग्लेक को मिला है, पीटर हैंडके को मिला है, बॉब डायलन को मिला है या पैट्रिक मोडिना को मिला है। तो रिसेंटली किसको नोबेल का पीस प्राइज़ मिला है? तो रिसेंटली लोइस ग्लेक को जो है पीस, अ, अ, लिटरेचर का अवार्ड मिला है। तो रिसेंटली, अ, लोइस ग्लेक को लिटरेचर का अवार्ड मिला है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Indo American Chamber of Commerce presents life time achievement award to which person. तो रिसेंटली किस इंडो अमेरिकन किस किस पर्सन को Indo American Chamber of Commerce का लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है? तो रिसेंटली रतन टाटा को Indo American Chamber of Commerce के लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which person ranks as India's richest for the thirteenth year of in Forbes list. तो फोर्ब्स लिस्ट में कंसेक्यूटिव थर्टीन ईयर किसको uh, सबसे रिचेस्ट पर्सन मिला है? तो रिचेस्ट पर्सन कौन है इंडिया का कंसेक्यूटिव थर्टीन ईयर की जो फोर्ब्स लिस्ट है उसमें वो है मुकेश अंबानी। तो रिसेंटली मुकेश अंबानी कौन है, कौन बने इंडिया के सबसे रिचेस्ट पर्सन बने थर्टीन की जो फोर्ब्स लिस्ट है उसमें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है India's rank in global hunger index. Global hunger index में इंडिया की रैंक क्या है? 94, 96, 87 या 82। तो रिसेंटली जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स की जो रिपोर्ट जारी की है उसमें इंडिया की रैंक नाइन्टी फोर्थ है, है ना। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है International Day for of older pension observed on one October every year, theme for this year. तो इस साल की जो थीम क्या थी, जो older pension older pension day पे, तो pandemic do they change how we address age and ageing, the journey to age equality, celebrating older human rights champions, take a stand against ageism. तो हमारा करेक्ट आंसर है, क्या थी इसकी theme? Pandemic do they change how we address age and ageing. तो ये हमारा करेक्ट आंसर है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the International Day of Non Violence is mark on second October, the birth of Mahatma Gandhi, the theme for this year is. तो इस साल की थीम क्या थी नॉन वायलेंस की, जो सेकेंड अक्टूबर महात्मा गांधी की जयंती पर मनाया जाता है। तो हमारा ऑप्शन है climate action for peace, climate action Gandhi ways, shaping peace together या बिल्डिंग ब्लॉक्स फॉर पीस। तो हमारा करेक्ट आंसर है शेपिंग पीस टुगेदर। तो शेपिंग पीस टुगेदर किसकी थीम थी? ये नॉन वायलेंस, जो कि सेकेंड ऑफ अक्टूबर को मनाया जाता है महात्मा गांधी की जयंती पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है World Teachers Day observed every year fifth of October, theme for this year. तो इस साल की थीम क्या थी वर्ल्ड टीचर डे पे? तो teacher leading in the crisis, reimagining the future, young teacher the future of the profession, the right to education means the right to a qualified teacher, teaching in freedom, empowering teachers. तो हमारा करेक्ट आंसर है teachers leading in crisis, reimagining the future. तो ये क्या थी? ये वर्ल्ड टीचर्स डे पे इसकी थीम थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, और वर्ल्ड टीचर डे कब मनाया जाता है? फिफ्थ ऑफ अक्टूबर को वर्ल्ड टीचर डे मनाया जाता है। और वर्ल्ड स्टूडेंट डे कब मनाया जाता है? Fifteenth of fifteen of October को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है International Day of Child observed every year eleventh October. तो उसकी थीम क्या थी? तो इसकी थीम थी my voice our equal future, ending child marriage with her skill girl force, empowering girls. तो recently International Day of Girl Child मनाया गया है इलेवंथ ऑफ अक्टूबर को। तो इसकी थीम क्या थी?
इसकी थीम थी my voice our equal future. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है World Student Day observed every year fifteenth of October, theme for this year was, तो इस, इस साल थीम क्या थी? Learning for people, planet, prosperity and peace, dream transform into thoughts, learning for people या ब्रेकिंग बैरियर्स। तो रिसेंटली ये वर्ल्ड स्टूडेंट डे जो ऑब्जर्व किया गया फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर को, तो इसकी जो थीम थी वो थी learning for people, planet, prosperity and peace. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है World Audio Visual Heritage Day observed every year on October twenty second, twenty seventh. तो ट्वेंटी सेवन्थ अक्टूबर को World Audio Visual Heritage Day मनाया जाता है। तो इस साल इसकी थीम क्या थी? Your window to the world, your story is moving, it's your story, don't lose it, discover, remember and share. तो इस साल इसकी जो थीम थी क्या थी? Your window to the world. ये किसकी थीम थी? ये थी ऑडियो विजुअल हेरिटेज डे पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who inaugurates the artificial intelligence RISE 2020 summit. तो रिसेंटली किसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस राइस को इनोग्रेट करा है, समिट को इनोग्रेट करा है? तो वो है नरेंद्र मोदी जी, वो है प्रकाश जावड़ेकर जी, नितिन गडकरी जी या पीयूष गोयल जी। तो रिसेंटली नरेंद्र मोदी ने जो मिनिस्टर पीएम जो है वो उन्होंने इनोग्रेट करा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस राइस को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which country hosted virtual summit of ministers of justice of Shanghai Cooperation Organisation. तो किस कंट्री ने होस्ट करा रिसेंटली जो शंघाई कॉरपोरेशन है? चाइना, इंडिया, कजाकिस्तान या रशिया। तो रिसेंटली इंडिया ने जो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो वर्चुअल मीटिंग हुई थी उसको, जो सबमिट हुई थी उसको होस्ट करा है। और जो हमारे इंडिया के लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर है वो कौन है? रविशंकर प्रसाद। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है recently ninth session of Indian Oman joint commission virtual meeting held capital of Oman is. तो कैपिटल ऑफ ओमान क्या है? अबू धाबी है, मस्कट है, सनाना या दोहा है। तो रिसेंटली जो नाइन्थ सेशन इंडिया ओमान की जॉइंट कमीशन वर्चुअल मीटिंग हुई थी, तो कैपिटल ऑफ ओमान क्या है? मस्कट है, है ना। तो ओमान की कैपिटल क्या है? मस्कट है। और यमन की कैपिटल क्या है? सना। और जो कतार की जो है वो क्या है? दोहा। और यूएई की क्या है? अबू धाबी है। तो है ना, ये तो ये था हमारा जो कैपिटल को लेकर था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which country hosted nine nineteen meeting of SCO ministers of foreign economy and foreign trade. तो रिसेंटली नाइनटीन मीटिंग जो एससीओ मिनिस्टर की हुई है फॉरेन इकोनॉमी और फॉरेन ट्रेड को, वो किस कंट्री ने होस्ट करा है? तो नाइजीरिया ने करा है, इंडिया ने करा है, चाइना ने करा है या नेपाल ने करा है। तो रिसेंटली इंडिया ने nineteen meeting of SCO minister की होस्ट करा है। तो नाइजीरिया की कैपिटल क्या है? अबुजा। अबुजा क्या है? नाइजीरिया की कैपिटल। और जो उसकी करेंसी क्या है? नाइजीरियन नायरा। नाइजीरियन नायरा क्या है? इसकी करेंसी है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ISRO to launch its Venus mission in 2025, which country participate in in it. तो कौन सी कंट्री पार्टिसिपेट कर रही है इसरो के साथ में? तो किस वीनस मिशन के लिए? तो फ्रांस है, वो रशिया है, इसराइल है या यूएसए है।
तो हमारा करेक्ट आंसर है फ्रांस। रिसेंटली फ्रांस ने इसरो के साथ अपना एमओयू साइन करा है वीनस मिशन के लिए 2025 के लिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, और जो फ्रांस है उसकी कैपिटल क्या है? पेरिस। और इसकी करेंसी क्या है? यूरो। फ्रांस की करेंसी क्या है? यूरो। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which space agency space agency will lifts off S S Kalpana Chawla cargo spacecraft. तो रिसेंटली किस स्पेस एजेंसी ने लिफ्ट करा है कल्पना चावला कार्गो स्पेसक्राफ्ट? तो वो इसरो है, नासा है, ईएसए है या स्पेस एक्स है। ईएसए मतलब यूरोपियन स्पेस एजेंसी। तो हमारा करेक्ट आंसर है नासा। रिसेंटली नासा ने उसको अपना लिफ्ट करा है। तो हमारा जो अगला क्वेश्चन है, which IIT launches telemedicine system iMedix for corona care. तो आईमेडिक्स जो है किस आईआईटी ने लॉन्च किया है? तो वो आईआईटी कानपुर है, आईआईटी दिल्ली है, आईआईटी मद्रास है या आईआईटी खड़गपुर है। तो हमारा करेक्ट आंसर है IIT Kharagpur. Recently IIT Kharagpur ने टेलीमेडिसिन सिस्टम आईडीमैक्स लॉन्च करा है कोरोना केयर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, trial run of India's first hydrogen fuel cell car successfully conducted by KPIT and which organisation. KPIT एक टेक्नोलॉजिकल कंपनी है, उसके साथ में किस ऑर्गेनाइजेशन ने पार्टिसिपेट करा है, किस लिए इंडिया की first hydro hydrogen fuel cell car के लिए? तो वो सी एस आई आर है, डी आर डी ओ है, इसरो है या ए ए आई ए आर आई है। तो हमारा करेक्ट आंसर है सी एस आई आर. तो सी एस आई आर ने रिसेंटली के P I K P I T के साथ में एम ओ you sign करा है, किस लिए? इंडिया की first hydrogen fuel cell car के लिए के ट्रायल रन के लिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which institute have developed a sustainable anti microbial wrapping material that can prevent packaged food contamination by bacteria and is biodegradable. तो किस इंस्टीट्यूट ने अभी ये डेवलप करा है एंटी माइक्रोबायल रैपिंग मटेरियल? तो वो कौन? आईआईटी मद्रास है, आईआईटी कानपुर है, आईआईटी बॉम्बे है या आईआईटी दिल्ली है। तो रिसेंटली आईआईटी मद्रास ने ये sustainable anti microbial wrapping material बनाया। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which space agency telescope SOFIA discovers water on sunlit surface of moon. तो रिसेंटली किस स्पेस एजेंसी ने, किस स्पेस एजेंसी के टेलीस्कोप सोफिया ने डिस्कवर करा वाटर मून पर? तो नासा है वो, ईएसए है, जैक्सा है ये स्पेस एक्स है। जैक्सा जो है इसमें ये जापान की स्पेस एजेंसी है और ये से ये किसकी है? यूरोपियन की स्पेस एजेंसी है, है ना। और स्पेस एक्स जो है ये प्राइवेट एजेंसी है। तो इसका करेक्ट आंसर है नासा। तो रिसेंटली नासा ने जो सोफिया, नासा का जो सोफिया है टेलीस्कोप, उसने डिस्कवर करा है वा, वाटर को मून पर। तो जो सोफिया उसका फुल फॉर्म क्या है? Stratospheric observatory for infrared astronomy.
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which space agency launched earth observation satellite E O S first and nine customer satellites. तो किस स्पेस एजेंसी ने लॉन्च करा है E O S and nine customer satellites? तो वो इसरो है, नासा है, जैक्सा है या स्पेस एक्स है। तो रिसेंटली इसरो ने उसका जो E O S first and nine customer customer satellite launch करा है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, India successfully test fire new version of nuclear capable Shaurya missile which can strike target at around how much kilometres. तो कितना किलोमीटर तक वो स्ट्राइक कर सकता है शौर्य मिसाइल? ये इंपॉर्टेंट है, न्यूक्लियर कैपेबल शौर्य मिसाइल। तो न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल का नाम क्या है? शौर्य। तो एट हंड्रेड किलोमीटर है, नाइन हंड्रेड किलोमीटर है, सिक्स हंड्रेड किलोमीटर है या थ्री हंड्रेड किलोमीटर है। तो करेक्ट आंसर है हमारा एट हंड्रेड किलोमीटर। तो रिसेंटली जो शौर्य है वो कितना तक उसकी मारक क्षमता, उसकी मारक क्षमता आठ सौ किलोमीटर है। India coast guard which offshore patrol vessel launch to enhance coastal security. तो इंडियन कोस्ट गार्ड का कौन सा ऑफशोर पेट्रोल वेजल है जो अभी रिसेंटली लॉन्च करा कोस्टल सिक्योरिटी के लिए? तो वो विराग है, विग्रह है, विग्रह स्मार्ट सम्राट है, सचेत है या विक्रम है। तो रिसेंटली विग्रह को इंडियन कोस्ट गार्ड ने लॉन्च करा है टू एनहेंस कोस्टल सिक्योरिटी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, name that anti radiation missile that India successfully test fire. तो रिसेंटली इंडिया ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर कौन से एंटी रेडिएशन मिसाइल को करा है? तो वो पृथ्वी फर्स्ट है, धनुष है, रुद्रम है या पृथ्वी सेकेंड है। तो रिसेंटली रुद्रम जो एंटी रेडिएशन मिसाइल है उसको इंडिया ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर करा है। Who author book the battle of belonging. तो रिसेंटली किसने बैटल ऑफ बिलोंगिंग बुक लिखी है? तो वो कौन है? वो शशि थरूर है, राहुल गांधी है, संबित पात्रा है या अमित शाह है। तो रिसेंटली शशि थरूर ने ये बुक लिखी है द बैटल ऑफ बिलोंगिंग। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who launched book Bapu the unforgettable on Gandhi Jayanti. तो रिसेंटली किसने लॉन्च करी है गांधी जयंती पर बापू द अनफॉरगेटेबल? तो ये मनीष सिसोदिया है, अरविंद केजरीवाल है, अमित शाह है या नितिन गडकरी है। तो रिसेंटली मनीष सिसोदिया ने यह बुक लॉन्च करी है, कौन सी? बापू द अनफॉरगेटेबल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of Khalistan conspiracy. तो खालिस्तान कॉन्स्पिरेसी के ऑथर कौन है? तो वो जी बी एस सिंधु है, रस्किन बॉन्ड है, शशि थरूर है या विक्रम सेठ है। तो रिसेंटली जी बी एस सिंधु ने जो इसके ऑथर कौन है खालिस्तान कॉन्स्पिरेसी के, तो जी बी एस सिंधु है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who author book mister prime minister we shrank the dragon. तो mister prime minister we shrank the dragon के लेखक कौन है? तो इसके लेखक कौन है? इसके लेखक प्रदीप गुरा है। प्रदीप गुरा, गुरा कौन है ये? ये इसके लेखक है mister prime minister we shrank the dragon के। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, world's first scientific book bye bye corona on corona virus written by. तो बाय बाय कोरोना जो साइंटन बुक है वर्ल्ड दुनिया की पहली बुक इसके द्वारा लिखी गई है, तो वो देवदत्त पटनायक के द्वारा लिखी गई है, अनीता देसाई के द्वारा लिखी गई है, प्रदीप श्रीवास्तव के द्वारा लिखी गई है या विक्रम चंद्र के द्वारा लिखी गई है। तो हमारा करेक्ट आंसर है प्रदीप श्रीवास्तव। तो रिसेंटली प्रदीप श्रीवास्तव ने बाय बाय कोरोना बुक लिखी है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which company overtakes Accenture to become world world's most valuable IT service company. तो किस कंपनी ने अभी रिसेंटली ओवरटेक कर दिया एसेंचर को और दुनिया की सबसे most valuable IT service company बन गई है? तो वो टीसीएस है, आईबीएम है, कॉग्निजेंट है या इन्फोसिस है। तो रिसेंटली टीसीएस ने एसेंचर को जो ओवरटेक कर दिया है और दुनिया की सबसे most valuable IT service company बन गई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Uber ropes in which person as brand ambassador. Uber ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो राणा दग्गुबाती को बनाया है, आमिर खान को, सलमान खान को या रणवीर सिंह को। तो हमारा करेक्ट आंसर है राणा दग्गुबाती। तो रिसेंटली राणा दग्गुबाती को उबर ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। तो Myntra introduce which person as its first digital brand ambassador. तो रिसेंटली मिंत्रा ने किसको अपना पहला ब्रांड डिजिटल ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो रिसेंटली विराट कोहली को, रणबीर सिंह, रणबीर कपूर को, भुवन बम को या अरमान मलिक को। तो रिसेंटली भुवन बम को उसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Cello group signs which person as brand ambassador. तो सेलो ग्रुप ने रिसेंटली किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो अमिताभ बच्चन को, रोहित शर्मा को, शाहरुख खान को या अजय देवगन को। तो रिसेंटली अमिताभ बच्चन को सेलो ग्रुप ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। तो हु अपॉइंटेड, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who appointed as next ambassador to Solomon Island. तो किससे सोलोमन आइलैंड का नेक्स्ट एम्बेसडर बनाया गया? तो वो है सुशील कुमार सिंघल, तरनजीत सिंह संधू, गायत्री कुमार या शंभू एस कामरान। तो हमारा करेक्ट आंसर है सुशील कुमार सिंघल। रिसेंटली सुशील कुमार सिंघल को सोलोमन आइलैंड का एम्बेसडर बनाया गया है। Who appointed as ambassador to Republic of San Marino. तो रिसेंटली किसे सैन मरीनो को एम्बेसडर बनाया गया है? तो वो सुभाष केलकर है, नीना मल्होत्रा है, अंजनी राठौर है या रितेश पाई है। तो हमारा करेक्ट आंसर है नीना मल्होत्रा। नीना मल्होत्रा को रिसेंटली सैन मरीनो का एम्बेसडर बनाया गया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Vega ropes in which person as brand ambassador. तो वेगा ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? रोहित शर्मा को, मनीष पांडे को, एम एस धोनी को या विराट कोहली को। तो रिसेंटली वेगा ने अपना जो ब्रांड एम्बेसडर है वो किसको बनाया? रोहित शर्मा को रिसेंटली उसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया। तो Parle group agro ropes in which person as brand ambassador. तो पार्ले एग्रो ग्रुप ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो वो दीपिका पादुकोण को बनाया है, विद्या बालन को बनाया है, प्रियंका चोपड़ा को बनाया या आलिया भट्ट को बनाया। तो रिसेंटली जो है प्रियंका चोपड़ा जोन्स को एग्रो ने, पार्ले एग्रो ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which person named brand ambassador of doctor trust. तो डॉक्टर ट्रस्ट ने किसे अपना रिसेंटली ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो रोहित शर्मा को बनाया, कुणाल पांड्या को बनाया, रविंद्र जडेजा को या शिखर धवन को। तो रिसेंटली डॉक्टर ट्रस्ट ने रोहित शर्मा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। किसे? रोहित शर्मा को डॉक्टर ट्रस्ट ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। तो ये थे हमारे पार्ट टू के अक्टूबर मंथ के Current affairs. अब इसी सीरीज़ में एक लास्ट पार्ट और रिलीज़ करने वाला हूँ मैं। इसी के साथ हमारे जो अक्टूबर मंथ के Current affairs है वो ऑलमोस्ट फिनिश हो जाएंगे और इसके बाद में फिर नवंबर मंथ के वीकली या तो फिर मंथली Current affairs में एक साथ पोस्ट कर दूंगा। तो ये थी इस सीरीज़ में सेकेंड पार्ट जो कि मैं अब रिलीज़ कर रहा हूँ। तो that's all from my side and please do subscribe for more updates your own channel Banking Spartan. Thank you.